आइए आपको दिखाते हैं एंटरटेनमेंट जगत की कुछ बड़ी और खास खबरें।
बॉलीवुड के साथ ही अब साउथ इंडस्ट्री से भी कोविड नाइन्टीन के मामले सामने आ रहे हैं। फिल्म बाहुबली में कटप्पा के नाम से फेमस हुए साउथ के दिग्गज actor satyaraj भी हाल ही में कोरोना संक्रमित पाए गए थे। इसके बाद से वो होम आइसोलेशन में थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक तबीयत बिगड़ने की वजह से उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बॉलीवुड एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय बच्चन और एक्टर अभिषेक बच्चन की बेटी aradhya bachchan का डांस वीडियो वायरल हो रहा है। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल है। इस वीडियो में आराध्या क्रिसमस कैरोल गाती हुई दिख रही हैं। उन्होंने रेड फ्रॉक पहन रखी है और बेहद क्यूट लग रही हैं। निर्देशक madhur bhandarkar ने ट्वीट कर बताया कि वो कोरोना संक्रमित हो गए हैं। उन्हें हल्के लक्षण महसूस हो रहे हैं, लेकिन उन्होंने कोरोना की दोनों वैक्सीन लगवाई है। संगीतकार गायक vishal dadlani के पिता मोती ददलानी का शनिवार को उन्यासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। vishal dadlani ने इंस्टाग्राम पर बताया कि उनके पिता पिछले तीन चार दिन से आई सी यू में थे। उन्होंने पोस्ट में बताया कि इस समय वो कोरोना संक्रमित होने की वजह से आइसोलेशन में हैं और वो अपने पिता के अंतिम क्षणों में उनसे नहीं मिल पाए। इस बारे में vishal dadlani ने सोशल मीडिया पर एक बेहद ही इमोशनल पोस्ट लिखी है। ajay devgan और काजोल की बेटी nysa devgan ने इंस्टाग्राम पर बेहद बोल्ड तस्वीर शेयर की है। इस तस्वीर को देखकर उनके फैंस उनसे पूछ रहे हैं कि उनकी मां kajol देवगन ने उनको ऐसे कपड़े पहनने की अनुमति कैसे दी। दरअसल nysa devgan पहली बार बोल्ड तस्वीर शेयर नहीं कर रही, वो इससे पहले भी इंस्टाग्राम पर अपनी बोल्ड और ग्लैमरस तस्वीर शेयर कर चुकी हैं। kangana ranaut का सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें एक्ट्रेस शरारती अंदाज में पेस्ट्री खाती दिखाई दे रही हैं। हालांकि कंगना का ये वीडियो सोशल मीडिया पर यूजर्स को कुछ खास पसंद नहीं आया और इस वजह से लोग उन्हें खूब ट्रोल कर रहे हैं। सुपरस्टार yash आठ जनवरी को अपना छत्तीसवां जन्मदिन मना रहे हैं। जन्मदिन के इस खास मौके पर yash ने अपने फैंस को गिफ्ट दिया है। yash ने अपनी most awaited film K G F chapter two का नया पोस्टर जारी कर दिया। इस फिल्म का इंतजार फैंस को लंबे वक्त से है। ऐसे में yash ने पोस्टर शेयर कर वादा किया कि फिल्म अप्रैल दो हज़ार बाईस में रिलीज होगी।
टॉलीवुड और बॉलीवुड एक्ट्रेस kajal agrawal प्रेग्नेंट हैं। आने वाले बेबी को लेकर वो काफी एक्साइटेड हैं। कुछ दिन पहले ही kajal agrawal के पति गौतम किचलू ने नन्हे मेहमान के आने की खुशखबरी दी थी। उन्होंने kajal agrawal की प्रेगनेंसी के बारे में खुशखबरी दी थी। इसके साथ ही काजल और गौतम एयरपोर्ट पर स्पॉट हुए थे, जिसमें काजल का बेबी बम साफ नजर आ रहा था। अब kajal agrawal ने एक वीडियो शेयर कर आने वाले नन्हे मेहमान को लेकर बताया है और कहा है कि वो इस साल कितनी ज्यादा एक्साइटेड हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा के फैंस का लंबा इंतजार अब खत्म होने वाला है। अनुष्का शर्मा ने तीन साल बाद अपने कमबैक प्रोजेक्ट का ऐलान कर दिया है। अनुष्का ने इंस्टाग्राम पर अपनी नई फिल्म की पहली झलक पेश की है। स्पोर्ट्स ड्रामा मूवी में अनुष्का पहली बार क्रिकेटर के रोल में नजर आएंगी। और फिल्म थप्पड़ के सिनेमाघरों में रिलीज होने के बाद फिल्म लूप लपेटा तापसी पन्नू की चौथी फिल्म होगी जो सिनेमाघरों की बजाय सीधे ओ टी टी पर रिलीज हो रही है। उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई जर्मनी की classic cult film Lola Rennt की इस आधिकारिक हिंदी रीमेक में तापसी के साथ रोमांटिक लीड पाकर अभिनेता ताहिर राज भसीन काफी उत्साहित हैं।
Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।